नमस्कार, मैं हूँ इंद्रमोहन। Maharashtra में Uddhav Thackrey मुख्यमंत्री बनने जा रहे हैं। आम आज शाम छह बजकर चालीस मिनट पर वह मुख्यमंत्री पद की शपथ लेंगे शिवाजी पार्क में। ऐसा कहा जा रहा है कि Uddhav Thackrey के मंत्रिमंडल में Aditya ठाकरे भी मंत्री बन सकते हैं, लेकिन इस कयास पर खुद पार्टी ही विराम लगा रही है। पार्टी के कई जो सीनियर नेता हैं वो कह रहे हैं कि शायद Uddhav Thackrey Aditya ठाकरे को इस तरीके का कार्यभार ना दें, क्योंकि Uddhav Thackrey चाहते हैं कि जब वह सरकार का हिस्सा हो तो पार्टी को संभालने के लिए उनके परिवार से ही Aditya ठाकरे पार्टी को संभाल रहे हो। पार्टी की तमाम मुद्दों पर Aditya ठाकरे ही बात करें, पार्टी के तमाम मुद्दों को Aditya ठाकरे ही संभालें। इससे यह होगा कि Aditya ठाकरे की भूमिका राष्ट्रीय स्तर पर बड़ी हो जाएगी। जब सरकार संभाल रहे Uddhav Thackrey सरकार की बात कर रहे होंगे तो उन पर जिम्मेदारी उसके साथ साथ दो गठबंधन दलों को संभालने की भी होगी। इसलिए वो चाहते हैं कि Aditya ठाकरे जो है वो सिर्फ और सिर्फ पार्टी की कमान संभाले। Aditya ठाकरे फिलहाल Shivsena की युवा शाखा के प्रमुख हैं। जो युवाओं का संगठन है Shivsena का, उसका नेतृत्व Aditya ठाकरे ही करते हैं। ये पहला मौका है जब ठाकरे परिवार से किसी नेता ने चुनाव लड़ा और वो चुनाव जीतकर विधानसभा पहुंचे हैं। Aditya ठाकरे ने वर्ली सीट से चुनाव लड़ा था और भारी मतों से जीतकर वह विधानसभा पहुंचे। उन्होंने शपथ ग्रहण किया और शपथ ग्रहण के बाद उन्होंने प्रेस को संबोधित भी किया और ये कहा कि आगे उनकी भूमिका जो है वह प्रेस के साथ अच्छी रहेगी और कोशिश करेंगे कि प्रेस भी उनका साथ दे, जिससे वो जो समस्याएं बताएं उसको वो अच्छे तरीके से सुन सकें।
बहुत ही अच्छा महसूस कर रहा हूँ। मैं आज पहले प्रथम यहाँ आपसे बात कर, कर सकता हूँ, लेकिन मुझे लगता है कि ये सिलसिला भी जारी रहेगा। आप अभी तक जो हमें राह दिखाते आए हैं, मैं ऐसे ही आपसे विनती करता हूँ कि यही राह दिखाते रहिए। प्रेस से मेरी एक विनती रहेगी और जो युवा सारे आमदार हैं उनके साथ काम करने के लिए मुझे मजा आएगी। सारे लोगों के साथ, सारे दलों के साथ हमें काम करना है, क्योंकि Maharashtra को आगे लेके जाना है। चुनाव में साथ में रहते हैं, दूर रहते हैं, ये सारी चीज़ें तो होती रहती है, लेकिन अभी चुनाव के बाद Maharashtra के लिए सब साथ में आकर काम करें। किसानों का मुद्दा है, युवाओं का मुद्दा है, महिलाओं का मुद्दा है, ये सारे मुद्दों के लेके आगे जाना है, तो सारों के एक आ, क्या बोलते हैं, कोऑपरेशन रहेगा तो अच्छा रहेगा।
हालांकि यह पहला मौका है जब ठाकरे परिवार का कोई व्यक्ति सीधे तौर पर सीएम की गद्दी पर बैठ रहा है। इसके पहले तक Maharashtra की सियासत में ठाकरे परिवार पर्दे के पीछे से ही सियासत करती रही है। बाला साहब ठाकरे जब तक रहे तब तक ये कहा जाता रहा कि Maharashtra में सरकार किसी की भी हो, असली सरकार तो बाला साहब ठाकरे ही हैं। अब देखना यह होगा कि Uddhav Thackrey जब सरकार की कमान संभाल रहे हैं तो ऐसे में NCP और Congress से किस तरीके से वो सामंजस्य बनाकर सरकार चलाते हैं और Aditya ठाकरे की भूमिका क्या होती है, क्योंकि पहले से ये सवाल चल रहे थे कि अगर यह गठबंधन होता है तो इसमें बाला साहब के पोते का क्या होगा, क्योंकि बाला साहब के पोते को लगातार बाला साहब भी चाह रहे थे कि जब Shivsena ट्रांसफॉर्म हो रही थी, इस डिजिटल राजनीति में वो प्रवेश कर रही थी, तो इसमें Uddhav Thackrey के बाद अगर कोई नेता था तो वह Aditya ठाकरे ही थे, जो लगातार ये कह रहे थे कि Shivsena किस तरीके से ट्रांसफॉर्म हो और कैसे वो युवाओं और नए डिजिटल तरीके से प्रचार प्रसार करे। Aditya ठाकरे ही वो नेता थे जिन्होंने Uddhav Thackrey की मीटिंग प्रशांत किशोर से करवाई और प्रशांत किशोर वो पहले व्यक्ति थे जिन्होंने Shivsena के दिमाग में यह बात डाली कि अगर यह चुनाव आप साथ लड़ते हैं तो इस बात पर आप जरूर अडिग रहें कि मुख्यमंत्री तो Shivsena का ही बनेगा, जो राग लगातार संजय राउत Maharashtra में अलापते रहे। खैर, इन तमाम राजनीतिक गतिविधियों के बाद अब फाइनली Maharashtra में ठाकरे परिवार के Uddhav Thackrey सीएम बनने जा रहे हैं। आज शाम को वो शपथ लेंगे। Maharashtra से जुड़ी तमाम खबरों पर हमारी लगातार नजर बनी हुई है। अगर आपने अभी तक हमें सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब जरूर कर लें। धन्यवाद।
अमित शाह जी, एएनआई के साथ बात करने के लिए धन्यवाद। Maharashtra में जो चल रहा है, अ, बहुत से एलिगेशंस है। खड़गे जी कह रहे हैं कि जब साढ़े आठ बजे तक का वक्त दिया गया था, फिर जल्दबाजी क्या थी, पाँच बजे क्यों राष्ट्रपति शासन लागू कर दिया गया?
देखिए, राष्ट्रपति शासन लगाने की प्रक्रिया पर जो विपक्ष की प्रतिक्रियाएं हैं मैंने पूरी सुनी है। ये एक कोरी राजनीति है, इसके अलावा कुछ नहीं है। कहीं पर भी मेरी दृष्टि से राज्यपाल महोदय ने कहीं पर भी संविधान को तोड़ने मरोड़ने का कोई प्रयास नहीं किया है। जहां तक ये पर्टिकुलर सवाल जो आपका है कि आठ बजकर तीस मिनट तक का शाम का समय दिया था और बीच में राज्यपाल महोदय ने राष्ट्रपति शासन की अनुशंसा कैसे की, मैं आपको बता दूं कि शायद वो अपने साथी को पूछते नहीं हैं। लगभग साढ़े ग्यारह से बारह के बीच में NCP ने पत्र लिखकर अपनी असमर्थता जता दी थी कि आज शाम साढ़े आठ बजे तक हम सरकार नहीं बना सकते। उसके बाद में राष्ट्रपति महोदय को साढ़े आठ बजे तक रुकने का कोई औचित्य ही नहीं है।
तो लेकिन इतनी जल्दी क्या थी? मतलब अगर आ, जैसे अरुणाचल में या गोवा में बहुत वक्त दिया जाता था, तो फिर ऐसे क्यों था कि इतनी जल्दी क्या थी? यही सब कह रहे हैं।
कहीं पर भी इससे ज्यादा समय नहीं दिया, यहाँ जल्दी नहीं की गई, अठारह दिन का समय दिया है।
न्योता देने के बाद आपको जी।
पहले मेरी बात सुन लीजिए ना, पूरी प्रक्रिया मैं बताता हूँ कि असेंबली की नोटिफिकेशन के बाद अठारह दिन तक राज्यपाल ने राह देखी और अठारह दिन तक कोई भी पार्टी अथवा पार्टियां अगर उनके पास बहुमत है तो राज्यपाल को कभी भी अप्रोच कर सकते हैं। न्योता देने का तो तब समय आया जब विधानसभा की अवधि समाप्त हो गई।
नौ तारीख को विधानसभा की अवधि समाप्त हो गई, विधानसभा के पाँच साल समाप्त हो गए, तो राज्यपाल को एक्शन लेना होता है, तो उन्होंने हर एक पार्टी को लिखकर रिकॉर्ड के लिए पूछा। अन्यथा जब विधानसभा नोटिफाइड हो जाती है और उसकी अधिसूचना बाहर आने के बाद तुरंत ही कोई भी पार्टी अथवा पार्टियों का समूह बहुमत बनाकर राज्यपाल महोदय के पास जा सकता था। ना Shivsena गई है, ना NCP गई, ना Congress गई, ना हम बना पाए हैं, मतलब भारतीय जनता पार्टी बनाई है, तो राज्यपाल क्या करते हैं? और दूसरी बात, ये कह रहे कि हमें एक दिन दिया, हमें दो दिन दिया, सबको समय ही दिया है भाई, अब समय है ना। आज भी अगर किसी के पास बहुमत है तो राज्यपाल महोदय का संपर्क करके वो दावा कर सकता है।
देखिए, राज्यपाल का कर्तव्य होता है कि जब सरकार बननी चाहिए, है ना, कर्तव्य ये होता है कि सभी पार्टियों को एक अपॉर्चुनिटी दें कि सरकार बने, और वो जानते थे कि सब एक दूसरे से मिल रहे हैं, और अगर भंग नहीं कर रहे तो फिर राष्ट्रपति शासन लाने की क्या जरूरत है?
इसलिए जरूरत थी कि आरोप ये भी लग सकता है कि अन्यथा आप भारतीय जनता पार्टी की सरकार, टेम्पररी सरकार को चला रहे हैं। और जहां तक लोगों को मौका देने का सवाल है, मैं आपको बता रहा हूं स्मिता जी, आज भी मौका है, आज भी वो इकट्ठा होकर अभी जा सकते हैं राज्यपाल के पास।
हम्म। अगर संख्या है तो
संख्या है तो संख्या बतानी पड़ेगी। अगर संख्या बन जाती है तो कोई भी, आज भी हम भी संपर्क करते हैं, वो भी संपर्क कर सकते हैं। मौका न देने का सवाल ही कहाँ है।
तो क्या आप संपर्क करेंगे? क्या आपके बैकरूम टॉक्स चल रहे हैं?
देखिए, मैं इस बात पर नहीं हूं, मैं इस बात पर हूं कि इस मुद्दे पर विपक्ष कोरी राजनीति कर रहा है और एक संवैधानिक पद को राजनीति के अंदर इस तरह से घसीटना मैं नहीं मानता लोकतंत्र के लिए स्वस्थ परंपरा है।
हम्म। तो जो
और जिनको भी मौका चाहिए उनको आज भी मौका है। उल्टा उनको तो दो दिन मांगते थे, हमने छह महीना दे दिया है।
हम्म।
मैं आज कहना चाहता हूं कि राज्यपाल महोदय ने सबको छह महीने का समय दे दिया, बनाओ भाई सरकार।
तो जो Shivsena कह रही है कि ये एक एकतरफा फैसला था राज्यपाल का, क्या आप उससे उसे बिल्कुल ही नकारते हैं?
मैं मानता हूं कि राज्यपाल महोदय ने उचित ही काम किया है, क्योंकि आज भी सभी लोग सरकार बना सकते हैं।
हम्म।
अगर बहुमत है तो आज, आज तक नहीं गया, चलो एक दिन की जगह दो दिन करते, आज ये तो पांचवा दिन है Shivsena को मौका दिए हुए।
आप जो छह महीने कह रहे हैं, छह महीने का मतलब है कि छह महीने तक भंग नहीं होगी सरकार।
नहीं, सुसुप्त अवस्था में ही डाला है अभी भी।
हाँ, हाँ,
वो तो निर्णय राज्यपाल महोदय को करना है, मुझे नहीं करना है आगे क्या करना, परंतु अभी सबके पास समय है,
हाँ।
कोई भी जा सकता है। किसका मौका छीन लिया, कैसे मौका छीन लिया, मेरी तो समझ में नहीं आता। कपिल सिब्बल जैसे विद्वान वकील इस प्रकार की बचकाना आर्ग्यूमेंट्स बचकाना दलीलें देश के सामने रखते हैं कि हमारा मौका छीन लिया। अरे भाई, आपको मौका है ही, आप बनाओ ना।
पर ये क्या कॉन्स्टिट्यूशनली सही है? यानी कि सिंगल लार्जेस्ट पार्टी जो है वो कोशिश ही नहीं कर रही है और ऐसे लग रहा है जैसे कि मैंडेट आप उसका मजाक उड़ा रही है बीजेपी।
देखिए, हम जरा भी मजाक नहीं उठा उड़ा रहे हैं। हम हम एक अलायंस में चुनाव लड़े थे, हम सिंगल लार्जेस्ट पार्टी थे, मगर हम काफी सीटें नहीं लड़े थे। हमारी साथी दल लड़ा था। जब साथी दल ने कंडीशन ऐसी रखना चाहिए जो हमें स्वीकार्य नहीं है, और हम अकेले सरकार नहीं बना सकते, हमारे पास 105 सीटें हैं, तो हम क्या कर सकते हैं। मगर जो लोग दावा कर रहे हैं कि हमें सरकार बनाने का मौका मिले, मौका मिले, मौका मिले, मौका मिले, तो उनके पास मौका है। ये स्पष्टता के लिए ही मैं आज आपके साथ ये संवाद कर रहा हूँ।
जी सर, बीजेपी जो है आ, मतलब एक जहर पी के उन्होंने जम्मू कश्मीर में पीडीपी के साथ मिलकर सरकार बनाई थी। नहीं, आपकी दोनों विचारधाराएं बिल्कुल ही आ, अलग थी, फिर भी आपने आप सरकार बना पाए। लेकिन Shivsena की कौन सी ऐसी बात है जो बिल्कुल नामंजूर थी कि मैंडेट होने के बावजूद आप सरकार नहीं बन?
देखिए, मेरी पार्टी का संस्कार नहीं है कि एक कमरे में हुई हुई बातों को हम सार्वजनिक करें, और करना भी नहीं चाहिए। सार्वजनिक जीवन की एक गरिमा होती है, परंतु मैं इतना निश्चित मानता हूं कि राज्यपाल शासन डालने से अगर किसी का नुकसान गया है तो भारतीय जनता पार्टी का हुआ है, क्योंकि हमारी केयरटेकर गवर्नमेंट चली गई है। देवेंद्र फडणवीस मुख्यमंत्री Maharashtra का हुआ है जो उस वक्त थे, क्योंकि उनकी केयरटेकर गवर्नमेंट चली गई, विपक्ष का नहीं हुआ है। अगर वो चाहते हैं कि इस प्रकार का एक भ्रांति खड़ा कर कर देश की जनता की हम सिंपथी गेन करें, तो मुझे लगता है कि इस देश की जनता की समझ पर उनको भरोसा नहीं है।
सर, नुकसान आप कह रहे हैं बीजेपी का है, क्या नुकसान लोगों का नहीं है कि विश्वासघात हुआ है कि ये इस आपकी युति जी
मगर हमने तो नहीं करा है, हमने तो नहीं करा है।
तो किसने?
हम तो तैयार थे Shivsena के साथ सरकार बनाने के लिए, मगर Shivsena की कुछ चीजें ऐसी थी जो हम मान नहीं सकते हैं।
हम्म
पहले से थे था सार्वजनिक प्रचार में मैंने कम से कम सौ बार कहा, प्रधानमंत्री जी ने कई बार कहा, और स्वयं देवेंद्र फडणवीस ने कई बार कहा कि अगर हमारी युति की सरकार आती है, बहुमत आता है, तो मुख्यमंत्री देवेंद्र फडणवीस बनेंगे।
जी
किसी ने कॉन्ट्राडिक्ट नहीं किया। अब कुछ नई शर्तें आती हैं तो हमारे लिए इस पर हमारा रिजर्वेशन भी है, पार्टी उचित समय पर इस पर विचार करेगी। परंतु मैं इतना ही कहना चाहता हूं कि राष्ट्रपति शासन पर जो हाय तौबा मची है वो कोरी जनता की सिंपैथी प्राप्त करने की निरर्थक एक्सरसाइज है, निरर्थक कवायद है, इसके अलावा कुछ नहीं।
सर, वो छह महीने की बात एक बार फिर से समझाइए, क्या कम से कम और ज्यादा से ज्यादा छह महीने का वक्त होगा राष्ट्रपति शासन के लिए? उसके बाद क्या मध्यावधि चुनाव होंगे, कैसे होगा?
देखिए, मैं नहीं चाहता कि मध्यावधि चुनाव हो, न मैं नहीं सोचता हूँ मध्यावधि चुनाव हो। जब छः महीने समाप्त होंगे तब राज्यपाल संविधान के हिसाब से इस पर उचित विचार कर कर कानूनी सलाह लेकर आगे बढ़ेंगे। परंतु मैं इतना ही कहना चाहता हूं कि जो लोग कहते हैं कि हमें मौका नहीं दे दिया गया, राष्ट्रपति महोदय ने बड़ा, राज्यपाल महोदय ने बड़ा गैर संवैधानिक काम कर दिया है, हमारा मौका छीन लिया, डेमोक्रेसी में हमारा राइट है, मैं उनको कहना चाहता हूं कि आपका राइट आज भी है, आपके पास संख्या नहीं है। आपके पास अगर संख्या है तो आप जा, जाकर सरकार बना लीजिए।
धन्यवाद।
धन्यवाद।